Assalam o alaikum एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम Ruby karachifood में बहुत ही यम्मी सी और unique डिश लेके आए हैं brinjal finger fry की, जो कि बहुत ही यम्मी तैयार होती है। आप पोटैटो फिंगर को भी पीछे छोड़ देंगे इसके आगे अगर ये बनाएंगे। चलिए करते हैं हम अपनी रेसिपी को स्टार्ट। सबसे पहले हमने एक पैन में पानी ले लिया था। इस पानी में हमने वन टेबल स्पून सोल्ट के ऐड कर दिए हैं। मिक्सिंग कर देंगे, डिज़ोल्व होने तक इसको चलाते रहेंगे। बहुत अच्छी तरह से मिक्सिंग करनी है, जिसके लिए हमने अपने चम्मच को चलाते रहना है। ये देखिए बहुत अच्छी तरह से मिक्सिंग हो गई है। अब हम इस बर्तन को साइड में रख देंगे। अब आ जाते हैं बैंगन की तरफ। ये देखिए इस तरह के हमने बैंगन लिए हैं। इन बैंगन को अब हमने कट कर लेना है। बहुत अच्छी तरह से वॉश करके रखे थे हमने ये बैंगन। ये देखिए जो इसकी टेल है, इसकी हमने थोड़ी थोड़ी कटिंग कर लेनी है और फिर इसके बाद बीच में से हमने कट लगा लेना है। बैंगन में फिंगर तैयार कर लेने हैं। इसके फिंगर की शेप दे देनी है कट लगा के। जितने फिंगर इसमें कट सकते हैं हमने काट लिए हैं। ये देखिए इस तरह की कटिंग हो गई है। अब हमने इसके जो पील्स हैं उसको रिमूव कर देना है। बहुत एहतियात से पील्स रिमूव होंगे इसके, क्योंकि इसके फिंगर हमने काट लिए हैं। इसके पील्स को बहुत एहतियात के साथ हमने उतारना पड़ेगा, क्योंकि हमने इसके स्टार्ट में इसके पील्स नहीं उतारे थे। अगर हमने इसके स्टार्ट में पील्स उतार लेते तो हमें इतनी मुश्किल नहीं होती। हमने पहले फिंगर काट लिए थे, तो आप इस तरह नहीं कीजिएगा। आप पहले इसके पील्स को आउट कर दीजिएगा बैंगन के, फिर उसके बाद इसके फिंगर काट लीजिएगा। फिंगर के तमाम पील्स को हमने आउट कर लिया है और सोल्टिश वाटर जो हमने तैयार किया था उसमें हमने डीप कर दिया है ताकि ये ब्लैक ना हो जाए, क्योंकि बैंगन बहुत जल्दी से ब्लैक होना शुरू हो जाते हैं कटिंग के बाद। दूसरे बैंगन की टेल को भी हमने इसी तरह ही रिमूव करना है, साफ़ करना है। हाफ टेल जो है इसकी काट देनी है, क्योंकि ज़्यादा लॉन्ग टेल अच्छी नहीं लगती है। बीच में से कट कर लेना है। अब हमने हाफ बैंगन के फिंगर तैयार करने हैं। इसके लिए हमने इसके सबसे पहले पील्स को आउट कर दिया है ताकि हमें मुश्किल ना हो, क्योंकि हम ये हाफ बैंगन के फिंगर बना रहे हैं तो इसके लिए हमें अगर हमने पहले इसके पील्स नहीं उतारे तो हमें बहुत मुश्किल होगी, इसलिए हमने इसके पहले ही इसके पील्स आउट कर रहे हैं। देखिए बासानी इसके पील्स आउट हो रहे हैं, कोई मुश्किल नहीं हो रही है। इसी तरह ही पूरे बैंगन के पील्स को उतार लेना है। और अब आ जाते हैं हम इसके फिंगर बनाने की तरफ। फिंगर इसके बाद आसानी बन रहे हैं, कोई मुश्किल नहीं हो रही है फिंगर बनाने में भी। ये देखिए तकरीबन हमारे फिंगर तैयार हो गए हैं सारे। कितने अच्छे फिंगर तैयार हुए हैं। इसको भी हमने सोल्टिश वाटर में डीप कर दिया है ताकि काले ना हो जाएं ये। अब आ जाते हैं इनके स्पाइसेस की तरफ। सबसे पहले हमने कश्मीरी चिली ले ली है और रेड चिली ले ली है, चिली फ्लेक्स ले लिए हैं, गरम मसाला, भुना कुटा ज़ीरा, धनिया पिसा हुआ, नमक, कॉर्नफ्लोर, बेसन और मैदा ले लिया है। इन तमाम स्पाइसेस को हमने मिक्सिंग कर देनी है, मिक्स कर देना है बहुत अच्छी तरह से इसकी।
स्पाइसेस को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और कोई स्पाइस आपको अगर पसंद नहीं है तो वो स्किप भी कर सकते हैं। तमाम स्पाइसेस की बहुत अच्छी तरह से मिक्सिंग कर देनी है। स्पून की मदद से किया है हमने, आप हाथ की मदद से भी कर सकते हैं, हाथ से भी बहुत अच्छी से मिक्सिंग हो जाती है। देखिए मिक्सिंग हो गई है। अब हमने इसके अंदर फिंगर जो हमने काट के रखे थे बैंगन के, उसको अच्छी तरह से कोट कर लेना है। हर जगह से बहुत अच्छी तरह से कोट हो जाने चाहिए ताकि क्रिस्पी फ्राई हो। ये देखिए झाड़ लिया है हमने। अब दूसरे बैंगन को भी हमने इसी तरह से ही कोट कर लेना है। ये देखिए इसकी भी बहुत अच्छी तरह से कोटिंग हो रही है और तमाम मसाला अच्छी तरह से लग गया है। बहुत अच्छे से कोटिंग हो गई है बैंगन की। इसको ऑयल में डीप कर दिया है। बहुत अच्छे से फ्राई हो रही है फिंगर की। ये देखिए इस तरह हमने हिला देना है पेन को ताकि हर जगह से बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए। बहुत यमी लुक आ रहा है बैंगन का। अब हमने इसकी साइड्स चेंज कर देनी है। इसके लिए हमने चिमटे का इस्तेमाल किया है और बआसानी चेंज हो रही हैं इसकी साइड्स। बहुत यमी और बहुत क्रिस्पी तैयार हुए हैं बैंगन फ्राइज़। साइड चेंज कर देनी है इसकी। बैंगन फ्राइज़ कम्प्लीटली तैयार हो गए हैं। अब हमने इसको ऑयल से आउट कर देना है। निकाल लेंगे हम इसको इस डिश में। ये देखिए माशाल्लाह से कितना अच्छा लुक आ रहा है। हमने फ्राइज़ बैंगन को रायते के साथ सर्व किया था और यकीन माने इतने मज़े के लग रहे थे कि हम पोटैटो फिंगर को भी भूल जाएंगे। बहुत क्रिस्पी, बहुत यमी तैयार हुए थे। रायते के साथ बहुत मज़े के लग रहे थे। आप इसको केचप मायोनीज़ के साथ भी सर्व कर सकते हैं, बहुत यमी लगते हैं। आप भी ज़रूर बनाइएगा, बहुत यमी, बहुत क्रिस्पी तैयार होते हैं। इसके मसाले बस अच्छे होने चाहिए, कोटिंग अच्छी होनी चाहिए। देखिए कितने क्रिस्पी तैयार हुए हैं, कितना यमी लग रहे हैं, बिल्कुल पोटैटो फ्राइज़ की तरह लग रहे हैं। वही लुक आ रहा है पोटैटो फ्राइज़ की तरह। अगर आपको brinjal fry की recipe अच्छी लगी है तो मेरा चैनल rubykarachifood को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि कैसी लगी आपको brinjal fries की recipe. बेल आइकन को ऑल प्रेस करना मत भूलिएगा। दीजिए इजाज़त अगली recipe तक के लिए हमें। अल्लाह हाफिज़।